हाय गाइस, मेरा नाम निशांत है। आज हम 2019 और 2020 का जो जनरल बजट है, Union Budget है, वो डिस्कस करेंगे, जो कि फिफ्थ जुलाई 2019 को parliament में, जिसके बारे में निर्मला सीतारमन जी ने जो इशू किया था। निर्मला सीतारमन मैं आपको बता देता हूँ कौन है, हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं और ये पहली women full term finance minister है जिन्होंने Union Budget जो है वो इशू किया है। इससे पहले और अगर एक और फैक्ट अगर आप ध्यान दें तो ये सेकंड ऐसी फीमेल फाइनेंस मिनिस्टर है। इससे पहले इंदिरा गांधी ही थी जो हमारी प्राइम मिनिस्टर भी थी और हमारी फाइनेंस मिनिस्टर भी थी, जिन्होंने जो बजट है वो इशू किया था, जो बजट है वो parliament में बोला था, एक तरह से हम ये कह सकते हैं। और ये सेकंड लार्जेस्ट बजट है, मतलब दो घंटे और ग्यारह मिनट की जो स्पीच थी उसमें सारा बजट डिस्कस किया गया था। इससे बड़ी, इससे जो जो फर्स्ट जो टॉप पे थी वो थी दो घंटे और चौदह मिनट की जो स्पीच थी वो थी। अब इन फैक्ट्स के बाद हम चलते हैं Union Budget की तरफ कि एक्चुअली उसमें जो हाईलाइट्स पॉइंट्स थे जो हमने डिस्कस करने हैं वो है, देखते हैं वो क्या है। सबसे पहले हम देखेंगे रिफॉर्म, परफॉर्म और ट्रांसफॉर्म पे, मतलब कि जो पिछली बार की जो सरकार थी, मतलब जो हमारी एनडीए, एनडीए की जो गवर्नमेंट थी, मोदी की जो गवर्नमेंट थी, उसमें उन्होंने कैसे काम किया उस पर पहले थोड़ा सा देखते हैं। Banking and IBC, record recovery of four lakh crore in last four years due to IBC and other measures. अब चार लाख करोड़ की रिकवरी की गई पिछले चार सालों में ड्यू टू आईबीसी। आईबीसी क्या है? इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड, जो कि दो हज़ार सोलह में लाया गया था और इसको इंप्लीमेंट दो हज़ार सत्रह में किया गया था। तो उसी से रिलेटेड अगर हम डिस्कस करें तो ये तेईस परसेंट दो हज़ार सत्रह से दो हज़ार सात से दो हज़ार सत्रह तक तेईस परसेंट की रिकवरी की गई, मतलब average, average recovery under various recovery regimes तेईस परसेंट की रिकवरी की जाती थी दो हज़ार सात से दो हज़ार सत्रह के अंडर। अब दो हज़ार सत्रह में जब आईबीसी आ गया तो तरतालीस मतलब तैंतालीस परसेंट की रिकवरी हुई है हमारे। अब देखते हैं next point, provision coverage ratio of banks highest in seven years. अब जो पिछले साल के जो प्रोविजन कवरेज रेशियो मैं पहले बता देता हूं आपको क्या होता है कि एक प्रॉफिट का एक पार्ट सेव किया जाता है कि अगर कोई बैड लोन हो जाए, कोई बैड डेप्ट हो जाए, मतलब कि कोई घाटा हो जाए, कोई भी बंदा, जैसे हम कहते हैं कि किसी ने उधार लेके कोई भाग गया या वो दे नहीं पा रहा है या वो इंसॉल्वेंट हो गया है, तो वो अगर उसके, उसको कवर करने के लिए जो, अ, प्रॉफिट रखा जाता है, जो सेव किया जाता है, उसे कहते हैं कवरेज रेशियो। तो जो बैंक्स का जो प्रोविजनल जो कवरेज रेशियो था वो सात सालों में सबसे ज़्यादा, पिछले सात सालों के हिसाब से वो सबसे ज़्यादा था। अब propose for the recapitalisation of public sector banks which is seventy thousand crore. अब ये थोड़ी सी चौंकाने वाली बात है कि ऐसा क्यों कर रहे हैं, अभी तक ये कुछ बताया नहीं गया है, बट जो पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं उनका रिकैपिटलाइजेशन करेंगे, मतलब उनकी कैपिटल को सत्तर हजार करोड़ से बढ़ाया जाएगा। ये ग्राफ हमने डिस्कस कर लिया है। अब देखते हैं जीएसटी।
जीएसटी में क्या है जो नया है, tax payers having annual turnover of less than 5 crore can now file quarterly returns. अब जिनका एनुअल टर्नओवर है, जो टैक्स पेयर्स का एनुअल टर्नओवर है जिनका 5 करोड़ से ज़्यादा है, वो हर क्वार्टरली मतलब हर 3 महीने में जो अपनी रिटर्न फाइल कर सकते हैं, जिनका टर्नओवर 5 करोड़ से ज़्यादा है। Fully automated GST refund module shall be implemented. अब जीएसटी जो रिफंड पहले जो था वो तरीका कुछ और था, अब जो तरीका इन्होंने जो इंप्लीमेंट किया, जो करेंगे वो क्या होगा कि जीएसटी का रिफंड वो फुली ऑटोमेटिक होगा, उसमें आपको कुछ ऐसा कुछ करने की डिस्कस नहीं होगी, वो डिस्कस करते हैं नेक्स्ट पॉइंट में। क्या कह रहा है ये कि an electronic invoice system is propose that will eventually eliminate the need for. अब पहले क्या था, separate e way bill, separate e way bill generate किया जाता था, अब वैसा कुछ नहीं किया जाएगा, एक इलेक्ट्रॉनिक इनवॉइस सिस्टम होगा जो सेपरेट ई वे, ई वे बिल को रिप्लेस कर देगा। तो यही सेकंड पॉइंट में हम यही डिस्कस कर सकते हैं कि जो रिफंड फाइल करते थे वो फुली ऑटोमेटिक हो जाएगा। अब स्वच्छ भारत, स्वच्छ भारत में क्या है, more than 95% cities and 5.6 lakh villages declared open defecation free. Open defecation free आपको पता ही होना चाहिए कि जो ओपन में जो भी हम, अ, जो लैट्रिन्स वगैरह जो होती थी ओपन में जो हम यूज करते थे, अब वो बंद कर दी गई है। तो जो 5.6 लाख विलेजेस जो थे वो अब जो ओपन डेफिकेशन फ्री हो चुकी है, मतलब कि 95% सिटीज अपने पूरे कंट्री की 95% जो सिटीज हैं वो फ्री हो चुकी है, ओपन डेफिकेशन फ्री हो चुकी है। More than 45,000 public and community toilets uploaded. Google Maps पे 45,000 से ज़्यादा पब्लिक और कम्युनिटी टॉयलेट्स जो हैं वो अपलोड कर दिए गए हैं कि मतलब अगर आपको आसपास देखना है, अगर आप गूगल मैप पे भी सर्च कर सकते हैं कि यहाँ पे पब्लिक टॉयलेट क्या है, तो 45,000 से ज़्यादा उस पर अपलोड कर दिए गए हैं। अब to expand Swachh Bharat mission to undertake sustainable solid waste management in every village. अब जो सस्टेनेबल सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट भी है वो स्वच्छ भारत में वो भी अब लाया जाएगा। हर एक विलेज में सॉलिड वेस्ट का जो भी सॉलिड वेस्ट है उसकी मैनेजमेंट कैसे करनी है, उसका क्या यूज़ करना है, उस पर भी अब काम किया जाएगा, उसको भी अब एक्सपैंड किया जाएगा। अब जो number of patents to be issued before 2014 has now been increased by 3 times. अब जो 2014 से पहले जो पेटेंट्स थे वो क्या थे कि, अ, उनको जो पेटेंट्स है वो 3 टाइम से इंक्रीज कर दिए गए हैं। मतलब कि हमारे लिए बहुत अच्छी बात है ये, ये पुराना जो डाटा है उसके बारे में डिस्कस किया जा रहा है कि पिछले, पिछले सालों से जो अब को कंपेयर कर रहे हैं, 2014 से पहले जो थे पेटेंट्स वहाँ 2014 से जो तीन, तीन टाइम इंक्रीज हो चुके हैं वो चीज़, अगर हम 2014 से पहले वाले को कंपेयर करें तो। Size of economy is US dollar 2.7 trillion, 2.7 trillion की मतलब 2.7 ट्रिलियन यूएस डॉलर्स की हमारी इकोनॉमी है। और हमारी इकोनॉमी क्या है, 6th largest economy in the world है। और परचेजिंग पावर पैरिटी के अकॉर्डिंग अगर हम इसको देखें तो तीसरी है, मतलब चाइना और यूएसए के बाद हमारी तीसरी जो है वो है, अ, लार्जेस्ट इकोनॉमी है परचेजिंग पावर पैरिटी के अकॉर्डिंग। परचेजिंग पावर पैरिटी क्या होता है कि अगर हम देखें मैट्रिक, एक मैट्रिक्स होती है ये इकोनॉमिक प्रोडक्टिविटी और स्टैंडर्ड्स ऑफ लिविंग को, जो इकोनॉमिक प्रोडक्टिविटी होती है और जो स्टैंडर्ड्स ऑफ लिविंग होती है, दो कंट्री को जब हम कंपेयर करते हैं तो जो उसके लिए जो मैट्रिक यूज किया जाता है उसे कहते हैं परचेजिंग पावर पैरिटी। अगर उसके अकॉर्डिंग देखें तो हमारी जो कंट्री है वो तीसरी है, चाइना और यूएसए के बाद हमारी तीसरी कंट्री है।
अब क्या है, पाँच ट्रिलियन डॉलर तक पहुंचने हमारी इकोनॉमी का अब अगला जो ऑब्जेक्टिव है, जो हमारी सरकार का ऑब्जेक्टिव रहेगा कि अगले कुछ सालों में वो पाँच ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच जाए, जो कि अभी सिर्फ 2.7 ट्रिलियन डॉलर है। अब इसके अलावा मैं आपसे एक बात और बताना चाहूँगा कि जो इसके रिगार्डिंग जो था स्वच्छ भारत के रिगार्डिंग मैं आपको बात बताऊँ कि जो राष्ट्रीय स्वच्छ केंद्र है, राजघाट के पास एक राष्ट्रीय स्वच्छ केंद्र भी खोला जाएगा और एक गांधीपीडिया गांधीपीडिया भी बनाई जाएगी, जो कि आप अपने यूथ को और अपनी सोसाइटी को गांधी वैल्यू जो थे, जो गांधीज के जो वैल्यूज़ थे, जो गांधीज के जो भी मोरल वैल्यूज़ थे, वो जो उनके बारे में उनको बताया जाएगा अपने यूथ को और अपनी सोसाइटी को गांधीपीडिया के अकॉर्डिंग। और ये क्यों बताया जा रहा है? क्योंकि एक वन फिफ्टीथ एनिवर्सरी है इस साल, जो गांधी जी की सेकेंड अक्टूबर को वन फिफ्टियथ एनिवर्सरी है। और एक और बात, जीएसटी को दो साल हो चुके हैं गाइस। जीएसटी में मैं आपको ये बताना भूल गया कि जीएसटी को दो साल हो चुके हैं। अब जीडीपी देखें तो fastest growing major economy in the world. देखो अगर हर कंट्री से अगर हम कंपेयर करें, जैसे यहाँ पे हमने क्लेम किया है कि fastest growing major economy in the world, major word पे गाइस स्ट्रेस डालो, क्योंकि अब क्या है कि हर कंट्री से जीडीपी कंपेयर नहीं की जा सकती। अब जो बड़ी बड़ी कंट्रीज हैं, जो मेजर इकोनॉमीज हैं, अगर उनको हम कंपैरिजन करें अगर उनके साथ, तो उसमें हमारी जो कंट्री है वो फास्टेस्ट ग्रोइंग है। अब इलेवेंथ लार्जेस्ट इकोनॉमी थी 2013-14 में, लेकिन सिक्स्थ लार्जेस्ट हो गई 2019-20 में। वैसे देखा जाए तो 2018-19 में हमारी 6.8 था हमारा जीडीपी, मतलब 7.2 से 6.8 हो गया, 0.4% का गिर चुका है। लेकिन देखें तो अब इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है, बिकॉज इस जो है ये जो जीडीपी गिरी है ऑल ओवर, मतलब हर मेजर इकोनॉमी की जीडीपी गिरी है, इन कुछ सालों में गिरी है, तो ही हम इलेवेंथ लार्जेस्ट से सिक्स्थ लार्जेस्ट पे आ गए हैं। तो इसमें वैसे देखा जाए तो 0.4 गिरी है, 7 से नीचे होना अच्छी बात नहीं है, बट स्टिल अगर हम कंपेयर करें ओवरऑल तो हर कंट्री की गिरी है, तो इसमें कोई ज़्यादा टेंशन वाली बात नहीं है। Government to invest rupees hundred lakh crore infrastructure in next five years. अब 100 लाख करोड़ रुपए अगले पांच सालों में गवर्नमेंट इन्वेस्ट करेगी, वो देखते हैं कैसे करेगी। रोड पे सबसे पहले तो भारतमाला फेज टू भी to be launch state road. अब जो भारतमाला का फेज टू भी अब लॉन्च किया जाएगा गाइस। स्टेट रोड डेवलप, जो स्टेट रोड के जो नेटवर्क्स हैं वो भी अच्छे से डेवलप किए जाएंगे। जो वर्ल्ड का तीसरा लार्जेस्ट डोमेस्टिक एविएशन मार्केट बनाया जाएगा यहाँ पे, एविएशन मतलब कि एयरप्लेन्स वगैरह से रिलेटेड वर्ल्ड का तीसरा लार्जेस्ट एविएशन मार्केट बनाई जाएगी। उड़ान, उड़ान के अंडर जो थी नंबर ऑफ जो मतलब लोकल सिटीज़ पे, जो छोटी छोटी सिटीज़ में मतलब इकोनॉमिक जो फ्लाइट्स थी उसके लिए क्या है कि 100 ऑपरेशनल, अब हमारे जो उड़ान के अकॉर्डिंग के अंडर जो थे 100 से ज़्यादा एयरपोर्ट्स ऑपरेशनल कर दिए गए हैं। शिपिंग एंड इंटरनेट वाटरवेज पर अगर हम बात करें तो जलमार्ग विकास प्रोजेक्ट, जलमार्ग विकास प्रोजेक्ट में हम अगली स्लाइड में डिस्कस करते हैं क्या। सागरमाला आपको ये पहले हो ही चुका है तो इसका फेज टू करेंगे। अब इन दोनों से होगा क्या, शिपिंग और इनलैंड वाटरवेज में क्या होगा कि इंप्रूविंग लॉजिस्टिक्स, लॉजिस्टिक्स मतलब जो सामान का आना जाना, जो भी रॉ मटेरियल है उसका आना जाना वो इंप्रूव होएगा। रिड्यूसिंग ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो रिड्यूस होएगा। आपको ये कॉमन एक जीके वाली बात मैं आपको बता देता हूँ, जनरल नॉलेज वाली, कि जो वाटरवेज हैं वो हमेशा सस्ते पड़ते हैं एज पर द एयरवेज और एज पर द रोडवेज। जो वाटरवेज है वो हमेशा सस्ते पड़ते हैं। ये हमने ऐसे सोशल स्टडीज़ में पढ़ा होगा, सिक्स सेवन्थ की सोशल स्टडीज़ का ये पार्ट है कि जो वाटरवेज है वो हमेशा सस्ते पड़ते हैं रोड से, रोडवेज से और एयर एयरवेज से। अब क्या इससे क्या होगा कि जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो कम होगी, तो अल्टीमेटली क्या होगा कि हमारा जो जो फाइनल प्रोडक्ट है उसका भी जो प्राइस है वो कम आ जाएगा। अब इससे क्या होगा, इंक्रीजिंग कॉम्पिटिटिवनेस। अब आपस में भी देखें अगर कंट्री के अंदर वाले जो प्रोडक्ट्स हैं उसमें भी कॉम्पिटिटिवनेस इंक्रीज हो जाएगी। क्यों? हर चीज़ का रेट कम हो जाएगा। अगर कॉस्ट रिड्यूस हो जाएगी तो उसका जो अल्टीमेट रेट है वो भी रिड्यूस हो जाएगा, और बाहर वाली कंट्री से भी कंपेयर करें तो ये कम हो जाएगा। रेल के रेलवे के अंदर देखें तो पीपीपी इन रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर, अब पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप भी लाई जाएगी रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए। और 657 metro rail network already operation, 657 kilometre का जो मेट्रो रेल नेटवर्क है वो ऑलरेडी ऑपरेशन वो ऑलरेडी ऑपरेशन हो चुका है। मतलब बहुत अच्छी बात है ये, जो हमारे अब जो डेवलपमेंट हुई है उसके according. National common mobility card launch, ये हम नेक्स्ट स्लाइड में हम ये डिस्कस करते हैं। अभी देखते हैं ऑपरेटिंग रेशियो इंप्रूविंग, ये क्या चीज़ है, ये हम ग्राफ क्या बता रहा है। ऑपरेटिंग रेशियो इंप्रूविंग होता है कि गाइस कि हमारा अगर हमने सौ रुपये कमाए हैं, इस ग्राफ के अकॉर्डिंग मैं आपको बता देता हूँ कि अगर हमने सौ रुपये कमाए हैं तो हमारा खर्चा कितना हुआ है। अगर दो हज़ार सतारह अठारह में देखें तो हर सौ रुपये में हमारा जो खर्चा आ रहा था 98.4 आ रहा था, लेकिन अब 2019-20 में हमारा क्या है कि हम 95 करेंगे इसको कम से कम। 2018-19 में 96.2 था, अब इसको और घटाने का जो है वो प्लान है 96.2 से 95 करने का। मतलब कि अगर हमने 100 रुपये कमाए हैं तो हम उस पर पचानवे रुपये ही खर्च करें, 5 रुपये हमारा जो है वो प्रॉफिट माना जाए। जलमार्ग विकास मैंने अभी आपको बताया था, तो जलमार्ग विकास project for capacity increment in cargo on national waterways. अब जो जलमार्ग विकास प्रोजेक्ट है उसका क्या काम है, वो क्या कर रहे हैं कि जो जो लॉजिस्टिक्स का जो लेन देन है नेशनल वाटरवेज से वो कर रहे हैं। इसके अकॉर्डिंग अब इसके अंदर एक पहले भी काम किया गया था, अभी रिसेंटली क्या हुआ था कि multi modal terminal Varanasi, Sahibganj और हल्दिया, साहिबगंज और हल्दिया पर भी बनना है, लेकिन वाराणसी वाला ऑलरेडी ऑपरेशनल है, अभी चल रहा है। मोदी जी ने अभी थोड़े टाइम पहले ही जो है नवंबर में, पिछले लास्ट ईयर नवंबर में ही ये चलाया था और इसको नेशनल वाटरवे वन पे चलाया था। ये ये इंपॉर्टेंट है, जो वाराणसी वाला मल्टी मॉडल टर्मिनल है वाराणसी में, वो नेशनल वाटरवे वन पे चलाया था और साहिबगंज और हल्दिया अभी बनाना है। Reducing the cost of transportation and increasing the competition, ये हमने डिस्कस कर ही लिया है कि इसके कारण क्या होगा कि जो कॉस्ट, जो ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट है वो कम हो जाएगी और कॉम्पिटिटिवनेस इंक्रीज हो जाएगा, क्योंकि ऑब्वियसली बात है ये कॉज एंड इफेक्ट वाली लाइन होगी है कि अगर ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट कम होगी तो अल्टीमेटली उसका जो प्रोडक्ट का प्राइस है वो कम हो जाएगा और जो कॉम्पिटिटिवनेस है वो इंक्रीज हो जाएगा डोमेस्टिकली प्रोडक्ट प्रोडक्ट गुड्स के लिए भी, जो मतलब अपने देश के अंदर जो गुड्स बनाए जा रहे हैं उसके उस अगर उनमें भी कॉम्पिटिशन बहुत हो जाएगा।
अब ये कुछ पॉइंट्स हैं, ये कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जो पहले से ही चल रहे थे, इन पे और पुश किया जाएगा, इनको और एक्सपेंड किया जाएगा। देख लेते हैं कौन कौन से हैं। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, industrial corridors, dedicated freight corridors, Bharatmala and Sagarmala projects और उड़ान। ये हमने उड़ान और भारतमाला हमने अभी डिस्कस कर ही लिया है। हाउसिंग पे, हाउसिंग पे देखते हैं सर क्या क्या होगा कि हाउसेज अंडर जो प्रधानमंत्री आवास योजना है अर्बन में 81 लाख जो हाउसेज थे वो सैंक्शन किए गए हैं। कंस्ट्रक्शन 47 लाख पे कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो चुकी है, 26 लाख बना दिए गए हैं और 24 लाख तो लोगों में बांट भी दिए गए हैं, लोगों को अलॉट भी कर दिए गए हैं। तो 80 लाख का जो है उसमें से 47 शुरू हो चुके हैं। मैं फिर से बता देता हूँ, 26 लाख कंप्लीट हो चुकी हैं और 24 लाख लोगों को अलॉट कर दिए गए हैं। अब promotion of rental housing, rental housing को प्रमोशन किया जाए, प्रमोट किया जाएगा कैसे? Model tenancy law to be finalise. अब पहले क्या था, जो पहले लॉ था, जो टेनेंट टेनेंसी का जो पहले लॉ था वो बहुत पुराना है, इसको भी अब चेंज किया जाएगा ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा रेंट पे दे और लोग ज़्यादा से ज़्यादा रेंट पे लें। तो उसको भी अब कुछ देखते हैं, अब आगे जब लॉ आएगा तब क्या है। फिलहाल तो इतना ही बताया गया है कि उसको अब मॉडल टेनेंसी लॉ, जो नया लॉ है टेनेंसी पे, वो इशू किया जाएगा। अब ग्रिड, ग्रिड के बारे में भी डिस्कस किया जाएगा कि इस ग्रिड के बारे में जो नया है, अब इसमें है कि वन नेशन वन ग्रिड का जो है वो वो प्लान लाया जाएगा। कनेक्टिविटी इंफ्रास्ट्रक्चर, जो कनेक्टिविटी इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो पूरे कंट्री में कनेक्टिविटी इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसको इंप्रूव करने के लिए क्या है, एक सक्सेसफुल मॉडल पे बनाया जाएगा, ये ग्रिड बनाया जाएगा, जिसका क्या लोगों क्या, जिसका क्या मेन मोटिव क्या है, वन नेशन वन ग्रिड, मतलब एक ही ग्रिड होगा और एक ही नेशन होगा। गाइस ग्रिड क्या होता है कि जैसे मान लो जो अब अगर हम पावर की बात करें, अगर हम इलेक्ट्रिसिटी की बात करें, तो ग्रिड एक तरह से आप ऐसे कह लो कि एक जाला है टाइप ऑफ, जिसमें जिसमें कंज्यूमर्स भी हैं, जिसमें जो सप्लायर्स भी हैं इलेक्ट्रिसिटी के, वो एक जाला सा बना हुआ है कि एक स्पेसिफिक एरिया का एक ग्रिड है कि इसमें ये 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 नॉर्थ साइड का ग्रिड है जिसमें नॉर्थ वाले जो सारे यूजर्स हैं और इसमें नॉर्थ वाले जो सारे सप्लायर्स हैं इलेक्ट्रिसिटी के। लेकिन अब एक नेशन और एक ग्रिड बनाया जाएगा ताकि क्या हो कि अफोर्डेबल रेट्स पे स्टेट्स को और अपनी जो भी स्टेट्स हैं अंदर उनको अफोर्डेबल रेट्स पे जो है पावर मिल सके। अब इनकी कनेक्टिविटी के लिए क्या कि वाटर ग्रिड्स भी बनाए जाएंगे, गैस ग्रिड्स भी बनाए जाएंगे, रीजनल एयरपोर्ट्स भी है, पावर ग्रिड्स तो हमने डिस्कस ही कर लिया, हाईवेज वगैरह, तो ये भी सारे ग्रिड्स अभी बनाए जाएंगे। ये एक मतलब अपने 19-20 का जो ये प्लान है उसमें बनाए जाएंगे ये। Empowering MSMEs and social enterprises, interest subvention schemes for MSME पे गाइस आपको पता ही है पिछले सरकार चार सालों से काम कर रही है एमएसएमई पे, जिसमें जिसमें से एक काम जो इन्होंने मुद्रा स्कीम भी जो अभी रिसेंट थोड़ा टाइम पहले जो लॉन्च किया था वो एमएसएमई पे काम करने के लिए ही था। Interest subvention scheme 350 crore allocated allocated for 2019-20, दो परसेंट का जो क्या है कि कंसेशन दिया जाएगा, दो परसेंट का जो कम कर, दो परसेंट का इंटरेस्ट सबवेंशन, इसमें जो बताया हुआ है कि इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम है उसमें क्या होगा कि पहले सबसे पहले तो साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए एलोकेट किए जाएंगे 2019 और 2020 में। हम बजट भी उसका डिस्कस कर रहे हैं। और 2% का जो इंटरेस्ट सबवेंशन है, मतलब कि 2% का जो कंसेशन दिया जाएगा जो जो जीएसटी रजिस्टर्ड है, ये इंपॉर्टेंट बात है इसके अंदर, ये इसके अंदर मेंशन नहीं है। 2% का जो इंटरेस्ट है वो कंसेशन दिया जाएगा जो जीएसटी के अंडर रजिस्टर्ड एमएसएमई है, तो साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए एलोकेट किए जाएंगे। Payment platform for bill filing for MSMEs to be created to address delays. अब डिलेज कम करने के लिए पहले क्या होता था कि एक अलग सा प्लेटफॉर्म था जिस पर बिल इशू करना पड़ता था और फिर सरकार से जो पैसा थे तो उसमें भी टाइम लग जाता था, लेकिन अब एक ही पेमेंट प्लेटफॉर्म बना दिया, मतलब अब उसी पे आप बिल इशू कर दोगे और हाथों हाथ आपको पेमेंट आ जाएगी, तो एक ही प्लेटफॉर्म वो बना दिया गया है। Social stock exchange for listing social enterprises and volunteer organisation. अब एक नई चीज इंट्रोड्यूस कर रहे हैं सोशल स्टॉक एक्सचेंज, जिसमें क्या होगा, सोशल एंटरप्राइजेस और वॉलंटियर ऑर्गेनाइजेशन है वो भी इसके अंदर अब आ जाएंगी। मेक इन इंडिया में क्या चेंजेस कि changes in custom duties to promote make in India. अब कस्टम ड्यूटीज हैं तो उसके लिए उसमें भी अब चेंजेस लाए जाएंगे, यहाँ पे अभी बताया नहीं गया है क्या चेंजेस लाए जाएंगे, वो बहुत डिटेल डिटेल में लास्ट में हम लास्ट की स्लाइड में एक दो पॉइंट्स जो इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वो सिर्फ बता दिए जाएंगे आपको। तो जो चेंजेस हैं वो कस्टम ड्यूटीज में वो लाए जाएंगे मेक इन इंडिया में। स्टार्टअप्स की प्रमोशन के लिए क्या है, एक्सक्लूसिव टीवी चैनल्स। अब स्टार्टअप्स की प्रमोशन के लिए एक एक्सक्लूसिव टीवी चैनल, मतलब एक स्पेशल टीवी चैनल बना दिया जाएगा जो स्टार्टअप्स की सिर्फ प्रमोशन करेगा, उनकी एडवर्टाइजमेंट करेगा। अब स्टार्टअप्स में और क्या चीज़ है, e verification for establishing investor identity, source of funds to resolve tax issues relating to fund raising. अब क्या होता था कि पहले जैसे इन्वेस्टर की अब अपने आप ही वेरिफिकेशन हो जाएगी, इलेक्ट्रॉनिक वेरिफिकेशन होगी किसकी, इन्वेस्टर की, मतलब अगर कोई पैसे इन्वेस्ट कर रहा है तो उसकी वेरिफिकेशन की जाएगी और जो सोर्स ऑफ फंड्स हैं वो भी देखे जाएंगे किसके लिए, टैक्स के इशू के लिए। क्योंकि बिकॉज गाइस पहले जो थे लोग थे वो इन्वेस्ट करते थे, वो टैक्स नहीं इशू करते थे, अपनी आइडेंटिटी नहीं बताते होते थे, तो वो चीज़ अब सारी सॉल्व की जाएगी बिकॉज टैक्स से जो इनकम थी वो बहुत कम हो रही थी। तो टैक्स इस सरकार का पहले शुरू में बहुत बता दिया था अपने पोर्टफोलियो में कि हम टैक्स ज़्यादा से ज़्यादा लाएंगे, मतलब सरकार की इनकम ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाएंगे। तो उसमें एक ये स्टेप इन्होंने ऐड कर दिया है कि स्टार्टअप में जो भी इन्वेस्टर होगा उसकी वेरिफिकेशन होगी, जो भी सोर्स ऑफ फंड्स होंगे उसकी भी वेरिफिकेशन होगी। अब व्हीकल्स को, ई व्हीकल्स को पुश दिया गया गाइस। फेम, फेम अभी डिस्कस करते हैं क्या चीज़ है कि फेम जो स्कीम है उसका फेज टू शुरू किया जाएगा और custom duties exemption on certain e vehicle part. अब मान लो जो ई व्हीकल के जो पार्ट्स होंगे उस पर कस्टम ड्यूटी कम कर दी जाएगी। ई व्हीकल्स अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करने का प्रमोट कर रहे हैं बिकॉज पॉल्यूशन इन्होंने कर्ब करनी है, पॉल्यूशन कम से कम करना है, ग्लोबल वार्मिंग बहुत हो रही है, ये भी एक नेशनल इशू नहीं कह सकते, एक पूरा वर्ल्ड इशू है ये। तो उस पर काम करने के लिए इन्होंने सरकार ने अब कुछ नया लाए हैं कि ई व्हीकल्स के जो पार्ट हैं उसकी जो कस्टम ड्यूटी है वो कम कर दी जाएगी। अब क्या हो, एक और चीज़ है कि जो लोन्स, जो इंटरेस्ट, जो income tax deduction of interest on loans for e vehicle purchase, अगर आप ई व्हीकल परचेज करते हो तो आपका जो इनकम टैक्स है वो उसका जो इंटरेस्ट है वो कम कर दिया जाएगा, या वो इंटरेस्ट हो सकता है आपका आपको पे ही ना करना पड़े। अब जो फेज टू फेम क्या था, fast adoption manufacturing of hybrid and electric vehicle, जो हमने अभी पुशिंग टू ई व्हीकल्स में जो भी डिस्कस किया है, जो एक अप्रैल 2019 को शुरू किया गया था। फेम का एक्रोनिम है वो ध्यान से देख लें, faster adoption and manufacturing of hybrid and electric vehicles. Electric vehicles को, ई व्हीकल्स को प्रमोट करने के लिए ये इसका फेज टू है वो लाया जाएगा। Outlay of ten thousand crore for a period of three, three years. तब तीन सालों के लिए, अब फेम के लिए क्या है, तीन सालों, अगले तीन साल हैं उसमें दस हज़ार करोड़ रुपए जो है वो आउटले किए जाएंगे, वो इशू किए जाएंगे। इसका ऑब्जेक्टिव हमने वैसे डिस्कस कर लिया है, बता वापस से देख लेते हैं। Offering upfront incentive on purchase of electric vehicles and also by establishing the necessary charging infrastructure for electric vehicles. वही है कि ज़्यादा से ज़्यादा हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं वो परचेज करें। और इसका क्या है कि जो नेसेस, अब जैसे पेट्रोल पंप्स होते हैं उसी तरह जो नेसेसरी चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है वो भी अब जगह जगह पे डेवलप किए जाएंगे। पेट्रोल पंप्स की तरह ये चार्जिंग वाले भी जो पंप्स हैं वो भी अब लगाए जाएंगे, वो भी अब एस्टेब्लिश किए जाएंगे। For ease of access to credit for S M M E, government has introduced providing providing of loans up to one crore for S M M Es within fifty nine minutes through a dedicated online portal. अब क्या है कि अगर जो S M M Es को क्रेडिट देने के लिए एक करोड़ का अगर आपको क्रेडिट चाहिए, एक करोड़ का अगर आपको लोन चाहिए, तो सरकार क्लेम कर रही है कि अब 59 मिनट्स में आपको इशू कर दिया जाएगा। मतलब एक घंटे में आपको एक करोड़ का लोन ऑनलाइन पोर्टल के थ्रू, जो इसके लिए स्पेसिफाइड लोन लेने के लिए जो ऑनलाइन पोर्टल है उसके थ्रू आपको एक घंटे के अंदर अंदर एक करोड़ का लोन दे दिया जाएगा। अब यह जो प्रधानमंत्री कर्म योगी मानधन स्कीम, ये क्या है? Pension benefit to three crore retailers and small shopkeepers whose annual turnover is less than one point five crore. अब अपने देश में अराउंड तीन, तीन करोड़ रिटेल ट्रेडर्स हैं, रिटेल के जो ट्रेडर्स हैं वो अराउंड तीन करोड़ हैं, और अगर बीच में इंक्लूड कर लें छोटे शॉपकीपर्स को भी, तो जिनकी एनुअल टर्नओवर डेढ़ करोड़ से कम है तो उनके लिए प्रधानमंत्री कर्म योगी मानधन स्कीम के अंडर उनको पेंशन दी जाएगी। India attracted 64.4 billion worth of FDI. अब एफडीआई और एफपीआई पे हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, ये क्या, इसके, इसके लिए क्या अब जो है नया किया गया है, या अभी पिछले जो हमने क्या, जो सरकार ने उसमें क्या अचीव किया गया। तो 64.4 बिलियन की जो एफडीआई है 2018-19 में वो लाएगी मेक इन इंडिया के थ्रू, या जैसे भी जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं वो काफ़ी टूर करते रहे, तो उसके अंडर अगर हम देखें 64.4 बिलियन डॉलर्स की एफडीआई लाएगी 2018 और 2019 में। और local sourcing norms to be eased for FDI single brand retail. अब क्या होता था कि हम जो पहले कोई बाहर से अगर कोई कंपनी आती थी तो हम उसके एक, अ, लगा, एक कैप लगा देते थे कि आपको इतना तो हमारे यहाँ से कंट्री से जो भी रॉ मटेरियल है या कुछ भी कोई भी सर्विस है वो आपको हमारी कंट्री से सोर्स करनी पड़ेगी, वो आपको अगर आप single retail, single brand retail में अगर आप डील कर रहे हो तो। तो अब क्या होगा, वो ईज कर दिया जाएगा। अब ऐसा कुछ नहीं होगा कि आप सारा का सारा सामान आप बाहर से भी ला सकते हो, अपनी कंट्री से भी ला सकते हो, जरूरी नहीं है आपको यहीं से अगर सारा सामान जो सारा चीज़ जो है वो रॉ मटेरियल है, कोई भी सर्विस है वो यहीं से सोर्स करनी पड़ेगी। इंश्योरेंस इंटरमीडियरीज थे उनके लिए 100% एफ डी आई परमिट कर दी जाएगी। अब पहले 100 परसेंट नहीं थी, अब अब जो है 100 परसेंट परमिट कर दी जाएगी। अब एविएशन, मीडिया और इंश्योरेंस में भी एफडीआई ले आएंगे, further opening of FDI in aviation, media and insurance. अब देखते current account deficit. Current account deficit में जो पहले तो था 5.6 परसेंट ऑफ जीडीपी, 2013-14 में 5.6 परसेंट था, अब बहुत कम हो चुका है गाइस, 2.1 परसेंट ऑफ जीडीपी 2018-19। ये आप ग्राफ भी देख सकते हो, 2011-12 से ये नीचे ही गिरा है। हाँ, यहाँ पे आके थोड़ा सा ऊपर हो गया, लेकिन बहुत, अगर 2016-17 तक देखें तो एकदम 0.7 हो गया था जीडीपी के, अब देखें तो 2.1 परसेंट हो गया। अगर 13-14 से अगर हम कंपेयर करें तो ऑलमोस्ट आधे से भी कम हो चुका है ये करंट अकाउंट डेफिसिट। अब टैक्स पे देखते हैं क्या काम किया गया है। या डायरेक्ट टैक्स रेवेन्यू है significantly increase over the past two years by 78 percent from sixty three six point three eight lakh crore. अब जो डायरेक्ट टैक्स रेवेन्यू है, जो मतलब कि इनकम आपके जैसे इनकम टैक्स होता है वो डायरेक्ट टैक्स होता है, उसके लिए क्या किया गया कि लास्ट दो सालों में, लास्ट के दो सालों में 78 परसेंट से इंक्रीज हो चुका है। बहुत अच्छी बात है, क्योंकि उससे पहले अगर हम देखें, अगर इस गवर्नमेंट के आने से पहले, तो हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही थी कि हमारे पास डायरेक्ट टैक्स की बहुत कमी थी, लोग टैक्स ही नहीं पे करते थे। तो अब क्या है वो उसमें बढ़ोतरी हो गया। फाइनेंशियल ईयर दो कंपेयर कर लेते हैं, दो हज़ार तेरह चौदह में जो था 6.38 लाख करोड़ था, लेकिन अब ऑलमोस्ट डबल कह सकते हो आप कि 11.37 लाख करोड़ इन फाइनेंशियल 2018-19 में, कि मतलब 78 परसेंट से 78 परसेंट हमारे पास डायरेक्ट टैक्स आने लग गया, 78 परसेंट से इंक्रीज हो चुका है वो चीज़। Government will undertake strategic sale of PSU. अब पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स हैं उसको सेल किया जाएगा, स्ट्रेटेजिकली सेल किया जाएगा, और नॉन फाइनेंशियल स्पेस में भी उसको सेल किया जाएगा, स्ट्रेटेजिकली सेल किया जाएगा। वो देखते हैं कैसे है कि अब जो डिसइन्वेस्टमेंट की जाएगी वो एक लाख पाँच करोड़ की डिसइन्वेस्टमेंट की जाएगी, जो पिछले साल जो पिछले साल अस्सी हज़ार करोड़ थी सिर्फ। और पॉलिसी ऑफ डिसइन्वेस्टमेंट मतलब जैसे अब सेल करेंगे, हमारा पहले जो पॉलिसी थी वो थी कि 51 परसेंट गवर्नमेंट का स्टेक होना चाहिए किसके अंदर, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स के अंदर। अब जैसे अभी इन्होंने बताया है कि एक लाख पाँच हज़ार करोड़ से ये कम करेंगे, तो हमारा जो इसका मेन मोटिव है वो नहीं हम चेंज कर, वो सरकार का ही नहीं है कि वो चेंज करे, क्योंकि जो पीएसयू का जो काम होता है वो यही होता है कि पब्लिक सेक्टर पब्लिक पे ज़्यादा अपना पब्लिक वेलफेयर के लिए जो वो काम करती है, तो इसका मोटिव अभी तक वही रहेगा। और जो है फिफ्टी वन परसेंट वाली जो पॉलिसी है वो भी अब चेंज कर देंगे कि, कि जो सरकार का स्टेक है वो फिफ्टी वन परसेंट रहना चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं है, वो भी अब चेंज कर देंगे। अब ये देखते हैं कि सरकार को पैसा आता कहाँ से और सरकार का पैसा जाता कहाँ है परसेंटेज में। सबसे बड़ा जो है वो है कॉर्पोरेट टैक्स, सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा पैसा आता है सरकार को इक्कीस परसेंट। उसके बाद नाइनटीन परसेंट जीएसटी, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी ये नया नया लॉन्च हुआ है, दो साल ही हुए हैं इसे। इसके बाद आता है बॉरोइंग्स एंड अदर लाइबिलिटीज़ बीस परसेंट है, नॉन टैक्स रेवेन्यू नौ परसेंट है, चार परसेंट का कस्टम है, तो ये सोलह परसेंट का इनकम टैक्स है। तो ये सारे परसेंटेज है, आपको एग्जैक्ट फिगर याद करने की जरूरत नहीं है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। हाँ, बैंकिंग वाले अगर एग्जाम्स हैं उसमें आपसे एग्जैक्ट फिगर पूछ सकते हैं, लेकिन अगर अगर आप सिविल सर्विसेज की या कोई भी SSC वगैरह की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसमें सिर्फ आप ये देख लें कि सबसे ज़्यादा पैसा कौन से कहाँ से आ रहा है, कौन से टैक्स से आ रहा है, सिर्फ पहले दो तीन जो है वो याद रख लें।
फिगर्स याद करने की इसमें ज़रूरत नहीं है। अब जाता कहाँ है पैसा? सबसे ज़्यादा पैसा जाता है state share of tax and duties पे। उसके बाद डिफेंस का भी आप देख सकते हैं, इंटरेस्ट पेमेंट्स कितनी जाती है, और ये सारे जो परसेंटेज हैं इस यहाँ पे हमारा पैसा जो है वो खर्च होता है। पहले कॉर्पोरेट टैक्स था वो 25% था, फ्लैट 25% था, कितने के, 250 करोड़ तक के लिए। अब वो क्या कर दिया है, 400 करोड़ तक कर दिया है कि जिनका टर्नओवर 400 करोड़ है, 400 करोड़ तक है, उन पे 25% लगाया जाएगा। मतलब कि बहुत अच्छी बात, कॉर्पोरेट टैक्स कम कर दिया गया है। अब देखा जाए 400 करोड़ से जो ऊपर जो है, जिनका टर्नओवर 400 करोड़ से ऊपर है, हमारी कंट्री में सिर्फ 0.7% कंपनीज है, वो उस पर 30% की लगाया जाएगा, उसमें कोई चेंज नहीं किया है। तो पच्चीस जो, जो 250 करोड़ तक का टर्नओवर था पहले उस पर 25% लगाया जाता था, लेकिन अब 400 करोड़ तक का जिन-, जिनका टर्नओवर है उस पर 25% लगाया जाएगा। अब इंटरेस्ट डिडक्शन है तीन पॉइंट लाख, तीन पॉइंट पाँच लाख का अफोर्डेबल हाउस को परचेज करने के लिए, वो कम कर दिया गया है। और कैश विड्रॉल के लिए जो लिमिट थी, जो वन करोड़ की अगर हम लिमिट देखें तो अगर आप एक करोड़ का अगर आप कैश निकलवाते हो तो वो उस पर दो परसेंट का टीडीएस लगा करेगा। बैंक अकाउंट से अगर आप एक करोड़ का कैश लगा निकालते हो तो उस पर दो परसेंट टीडीएस आपसे चार्ज किया जाएगा। ये किस लिए किया जा रहा है? प्रमोट लेस कैश इकोनॉमी, मतलब कम से कम आप कैश यूज करें, इसलिए दो परसेंट का जो टीडीएस है वो लगाया जाएगा एक बैंक अकाउंट से एक साल में एक करोड़ की पेमेंट पे। ये गाइज याद रखना। Effective tax rate for individuals having taxable, अब जिनका जो बहुत ज़्यादा हाई क्लास पीपल हैं, जिनकी टैक्सेबल इनकम अराउंड दो करोड़ है, तो दो करोड़ से ऊपर है, उनके लिए अब नया जो चेंज ला दिया, उनकी जो, जो टैक्स है वो बढ़ा दिया गया है। दो करोड़ से पाँच करोड़ जो पहले टैक्स लगता था उस, वो उसको तीन परसेंट से बढ़ा दिया है, और जो पाँच करोड़ से जो ऊपर थे उसको सात परसेंट से वो टैक्स इंटरेस्ट जो है, टैक्स जो रेट है वो बढ़ा दिया है। Faceless e assessment, faceless e assessment क्या है? Scheme of faceless electronic assessment involving no human interface to be launch this year. अब क्या होता था कि जो ऑफिशियल्स थे, टैक्स जो वाले जो ऑफिशियल्स हैं, जो टैक्स वगैरह का जो चेकिंग करते हैं, उनको पहले पता होता था कि कौन सा कौन सा पर्सन हम किसका जो है वो टैक्स वगैरह चेक कर रहे हैं। अब वो उसके बारे में उनको नहीं पता होगा, तो इसमें क्या होगा कि ट्रांसपेरेंसी आ जाएगी। मतलब अगर आप किसी का भी टैक्स वगैरह रिकॉर्ड्स वगैरह चेक कर रहे हो तो उसमें आपको ये बताया नहीं जाएगा, उस बंदे को ये, उस ऑफिशियल को ये नहीं पता लगेगा कि किसके टैक्स रेवेन्यू चेक हो रही है। तो इसमें इससे क्या होगा कि ट्रांसपेरेंसी आएगी, कोई भी घपला वगैरह होने से बच जाएगा। डायरेक्ट टैक्स रिफॉर्म्स ये भी हमने डिस्कस कर ही लिया कि 78% से बढ़ गया है। 2013-14 में 6.4 लाख करोड़ था, 2018-19 में 11.4 लाख करोड़ हो गया है। ये गाइस ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर हमें अगर रिटर्न अगर अब फाइल करनी है तो हम पहले तो था कि पैन कार्ड जो था वो ही चाहिए होता था, लेकिन अब आधार कार्ड भी आप यूज़ कर सकते हो। पैन कार्ड की जगह आप, अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो आप आधार कार्ड के थ्रू भी अपनी जो है वो रिटर्न फाइल कर सकते हो। कॉन्स्टिट्यूशन जल शक्ति मंत्रालय, जल शक्ति मंत्रालय का भी कॉन्स्टिट्यूशन अभी रिसेंटली भी न्यूज़ में भी था ये कि जल शक्ति मंत्रालय वो लाया गया है। अब इंश्योर ऑफ हर घर जल पाइप्ड वाटर, मतलब जल जीवन मिशन के अंडर 2024 तक हर घर पे, हर रूरल हाउस होल्ड में पाइप्ड वाटर पहुंचाने का भी मिशन है। किसके अंडर? जल जीवन मिशन 2024 तक। और ये ये दो तीन जो कीवर्ड्स हैं वो गाइस याद रखो, हर घर जल, जल जीवन मिशन और 2024। और ये रूरल हाउस होल्ड्स भी, अर्बन हाउस होल्ड्स नहीं, रूरल हाउस होल्ड्स। अब नेशनल रिसर्च फाउंडेशन है वो एस्टेब्लिश किया गया है किसको, आर एंड डी को प्रमोट करने के लिए, उसको कोऑर्डिनेट करने के लिए और उसको फंड करने के लिए। मतलब रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे अब सरकार का बहुत ज़्यादा ध्यान जा रहा है, तो उसके लिए एक स्पेशल फाउंडेशन बनाई गई है जिसका नाम है नेशनल रिसर्च फाउंडेशन बनाई गई है आर एंड डी को, रिसर्च एंड डेवलपमेंट को फंड, कोऑर्डिनेट और प्रमोट करने के लिए। एक्साइज ड्यूटी पे हमारे लिए कुछ अच्छी न्यूज़ है नॉर्मल, नॉर्मल ह्यूमन बीइंग के लिए, एक मिडिल क्लास बंदे के लिए, कि जो पेट्रोल पे एक्साइज ड्यूटी है वो कम कर दी गई है। और इंपॉर्टेंट बुक्स पर जो पढ़ने वाले बच्चे हैं, बहुत बुरी न्यूज़ है कि 5% की कस्टम ड्यूटी बढ़ा दी गई है। इंपॉर्टेंट बुक्स पर जो 5% की जो कस्टम ड्यूटी वो बढ़ा दी गई है। और डिजिटल मोड्स ऑफ पेमेंट, ये भी, भी ये रिसेंटली न्यूज़ में था कि जो डिजिटल मोड ऑफ पेमेंट है, नेफ्ट है, आरटीजीएस है, उस पर अब कस्टमर को कोई चार्ज नहीं किया जाएगा, बल्कि आपके अब ये हो सकता है कि जो कैश पेमेंट निकालो उस पर आपके चार्जेस बढ़ा दिए जाएं, ये शायद आ सकता है। आरबीआई ने ये न्यूज़ में डाल दिया था कि, अ, आरटीजीएस और नेफ्ट के अंडर कोई भी आपको जो एक, एक परसेंट अराउंड जो चार्ज किया जाता था वो अब चार्ज नहीं किया जाएगा। तो गाइज Union Budget में आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से यही इंपॉर्टेंट हाईलाइटेड पॉइंट्स थे जो, अ, डायरेक्ट गवर्नमेंट की साइड से आपके लिए स्पेशली उठाए गए थे। अ, इसको रिवाइज कर लेना, इनको ध्यान में रखना, बिकॉज इससे ज़्यादा आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है एग्जाम्स में, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं आएगा। अपना ध्यान रखना। Thank you.